चोपड़ा है जो किस न्यूटूब चैनल पर मैं हरसाई चोपड़ा आपका हर दिक स्वागत करता हूँ मेरे पैरे बच्चों नीट की एक्जाम में अभी 75 डेज का समय सेस रह गया है NTA ने Information Blatine में एक्जाम का टाइम टेबिल जारी कर दिया है इसकी एक्जाम डेट 55 मई 24 को है और इस समय में अभी आपको अपने study hours बढ़ा देने चाहिए यानि कि जितनी hours की आप अभी study कर रहे हैं उसमें कम से कम आप 2 से 3 hours और increase कर दीजिए अगर हम maximum hours की बात करें तो आपको 15 hours डेली study करना चाहिए डेली आपको इन 75 डेजेज में डेली 15 hours की study आपकी अवस्य हो जानी चीए आप एक ऐसा time table set कर लो अपने इसाब से time table बना लो उसमें आपका cover हो 15 hours डेली study यानि कि आप 3 काम करने हैं आपको पहले काम करना है आपको पढ़ना, खाना और सोना ये 3 के अलावा आपको चोथा काम करना ही नहीं है तीन में अगर आप 15 hours study करते हैं तो आपके पास में बाकी जो 6 hours बसते हैं वो 9 hours आपके पास में बस जाते हैं इन 9 hours में 6 hours की आप sleeping करें और बाकी 3 hours जैसे कि आपका खाना खाने में या फिर other recreation में आपका 3 hours आप spend करें तो टोटल आपके 24 hours में आप अभी 15 hours आसानी से study कर सकते हैं और ये study hours आपको बढ़ाना ही है क्योंकि अभी exam date नजदीक आ चुकी है ये जो आपको 75 days का समय लग रहा है बहुत ज़्यादा लग रहा है लेकिन ये कुछ भी नहीं है इस समय में आपको अभी revision करना है अभी आप जैसा कि 29 February 24 तक अपने syllabus को आप complete करने जितना जल्दी syllabus हो सके उतना जल्दी complete करने फिर आपके पास में समय बचेगा 60 days का यानि कि दो मेने के समय में आप test series की practice करें test series की practice के लिए question practice भी करें अलग से और कम से कम दो test daily के तो आपको देने ही देने हैं अभी जो test का schedule रहेगा वो आप NTA के schedule के according रखें तो NTA ने जो examination का schedule जारी किया है एक बार उस पे नजर डाल लेते हैं हम जैसा कि हम देखते हैं यहाँ timing और duration of examination क्या है ये timing दो बज़े से लेके 5 बज़े 20 मिनट दो पैर ये timing है इसका 3 hours 20 minutes इसके according आप question practice करें test series की practice इसी time के according करें यारी कि आपको जो daily test देने हैं दो test तो आपको देने ही देने हैं कम से कम आप दो test तो दो ही वो दो test का जो timing रहेगा test देने का time वो दो बज़े से लेके 5 बज़े 20 मिनट तक आपका ये timing होना चीए इस time में आपको test series की practice करनी है जो इन्होंने दे रखा है last entry दे रखा है 1 and 3 30 p.m. का examination hall में जाड़ी का समय है उसके बाद में जो announcement important instructions ये हैं वो 1.45 p.m. तक है इसमें इसके बाद में booklet distribution का भी same time है इसमें और जो आपको particulars लिखने हैं जो particulars लिखने हैं test booklet में वो 1 बजगे 50 मिनट पर लिखने हैं यानि कि 1 बजगे 50 मिनट से ले करके 2 बज़े तक आपको complete कर लेने हैं ये जो particulars वगरा लिखने हैं ये आपको omar seats में लिखने हैं omar seat का आपको sample download करना है वो कैसे download करना है इस वीडियो में आपको आगे बता देता हूँ कि वो आपको कैसे download करना है तो वो omar download करने के बाद आप इसमें practice कर सकते हैं practice आपको omar में करनी है particulars आपको एक बज़ के 50 मिनट तक fill करने हैं अपने नाम, father name, mother name, role number ये सारे omar seat में आपको fill करने लेने हैं 2 बज़े से पहले पहले और 2 बज़े आपको test start कर देना है test series की practice start कर देनी है और 5 बज़ के 20 मिनट तक आपको test series की practice करनी है यही stop कर देना है और फिर आप अपना calculate कर ले score आपका कितना आ रहा है तो ये इस time पर आपको omar seat की practice करनी है तो दो चीज आपने important देखनी है सबसे पहले आप study hours को increase करो ये कम से कम आपका 15 hours होना ही चीए डेली 15 hours ही होना चीए मैं guarantee के साथ कहता हूँ कि आपको इस exam में कोई रोक नहीं सकता आपका score कमाने से कोई नहीं रोक सकता अगर आप इसके मुताबिक ये 75 days में आप तयारी कर लोगे तो आपका sure selection है मैं guarantee के साथ कहता हूँ आपका sure selection है आप मेहनत करोगे जरूर पास होंगे इमानदारी से आपको मेहनत करनी है तो आप इस timing में future practice आपको करनी है और test series की practice करन हैं तो उन से आप offline test series ले और उसकी practice करें आप इस परकार से practice करें जैसा कि exam hall में ही आप exam दे रहे हैं practice कर रहे हैं exam hall में ही practice कर रहे है तो study hours बढ़ाना है और जो practice करेंगे वो practice आप omar seat में practice करनी है दूसरी बात जो आप ओमार सीट में practice करेंगे वो schedule के मुताबिक NTA के schedule के according ही practice करेंगे तो अपना जल से दल सलेबस complete कर ले और उसके बाद में practice करें ये जो revision भी करना है आपको साथ revision practice आपके लिए in 75 days में बहुत ही important है ऐसा अगर आपने कर लिया तो आपको कोई नहीं रोक सकता आपका 2024 में selection confirm है बिलकुल आप इस प्रकार से मैनत करोगे तो आपका 2024 में 100% selection है अब आपको offline test series की practice करनी है और offline practice करोगे तो आपको paper मिलेगा पेपर आप offline अगर paper किसी भी platform से मंगवाते हैं तो आपको जैसे नीट का paper आता है ऐसे online paper मिल जाएंगे आपको और वैसे ही आपको practice करनी है कम से कम दो test डेली के practice करने है और साथ इसाथ revision भी करना है आपको 11th औ 12th का अब इसमें omar seat आपको जो original omar seat आता है उस पर practice करनी है और वो omar seat आपको कैसे download करनी है वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ omar seat डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले इस link पर click करना है यह जो link है https इसके बाद में semiclone double slash nta.ac.in download oblique notice oblique notice underscore 20210820233127.pdf इस पर आप जैसे google में यह type करोगे तो nta की तरफ से पूरा का पूरा आपको एक instruction मिल जाएगा कि कैसे आपको omar seat फिल करनी है इस परकार का आपको एक instruction मिल जाएगा तो वैसे मैं आपको यहाँ पर एक बार गुगल में आपको मैं search करके बता देता हूँ क्या-क्या instructions आपको मिलेगा और किस परकार से आपने omar की practice करनी है इसमें तो सबसे पहले इसके लिए आपको google में जाना है google पर आप एक बार यह जो मैंने आपको बताया है same वहाँ पर type करेंगे इसका जो link है वो description box में भी मैं आपको दे दूँगा description box से भी आप उस link पर जैसे ही click करेंगे तो यह जो मैं PDF बता रहा हूँ इस PDF पर आप आ जाएंगे यह PDF NTA की तरफ से ही दी गई है NTA के ही इसमें instructions हैं कि किस परकार से आपको omar fill करनी है आपने तो यह मैंने address bar में यह type कर दिया है और address bar में type करने के बाद में यह पूरा का पूरा open हो गया है जो NTA ने instructions दिये हैं कि आपको omar fill कैसे fill करनी है जब आप practice करोगे उससे पहले इस परकार से देख लें कि किस परकार से omar भरनी है ताकि आप testing की practice करेंगे तो exam के लिए भी omar fill करने की practice हो जाएगी यह NTA का official notice है उसके according आपको fill करना है how to fill in the omar answer seat तो यह सारा का सारा इसमें procedure बताया गया है कि कैसे आपको यह rounds काटने हैं कैसे roll number fill करने हैं roll number किस परकार से fill करने हैं यह blank box में लिखने हैं उसके बाद में कौन सा गलत है कौन सा सही है उसके बाद में test booklet की number आपने में इस परकार से लिखना है running hand में लिखना है यह सारा इसमें सब कुछ बताया गया है इस परकार से rounds नहीं काटने आपको यह गलत है इस परकार से rounds काटने हैं half round exam में कभी नहीं काटने हैं और एक क्यूसन के 2 round भी आपने कभी यानिकी 2 round पर कभी भी blank नहीं करना है तो ये सारा का सारा इसमें procedure बताया गया है, ये ओमार आपको कैसे फिल करना है, इसमें भी पूरा का पूरा बताया गया है system, तो ये आप एक बार इस link को click करके यहां जरूर देख लें, फिर ये sample दिया गया है, इस sample को आप cybercape या किसी भी computer वाले से print करवा लें इसकी, जैसे क कि मानलो अभी आपको 100 टेस्ट देने हैं तो इसकी 100 कोपी आप प्रिंट करवा लें पचास कोपी प्रिंट करवा लें और इसी ओमार सीट में आप टेस्ट दें इसका लिंक में इस वीडियो के description box में type कर रहा हूँ उससे आप click करके इस link पर जा सकते हैं इसमें पूरी omar seat का ये दिया गया है कि आपको कैसे omar seat fill करना है मैंने previous year के exam में देखे हैं कि बच्चे ज्यादातर गलतियां omar seat में करते हैं उनकी अच्छी तैयारी होने के बात भी omar seat में अगर गलतियां हो जाती हैं तो उनका score minus में भी चला जाता है कहने का मतलब अगर क्यूशन का sequence गलत भर दिया जाएगा तो जिस बच्चे के 700 नमर आर रहे हैं वो बच्चा minus में भी जा सकता है तो इसलिए आपको omar seat बिलकुल अच्छी तरह से fill करनी हैं तो ये मैंने आपको बता दिया है exam के बारे में आपकी exam hours के बारे में भी बता दिया है और ओमार के बारे में भी बता दिया है कि कैसे आपने ओमार फिल करनी है तो इन बातों का आपने ध्यान रखना है अभी आपको बिलकुल सब कुछ दिमाग से निकाल करके exam के लिए तयारी करनी है और इस परकार से अगर आप exam में तयारी करेंगे यानि 15 hours पढ़ेंगे, टेस्ट सिरीज देंगे, आप ज्यादा ज्यादा टेस्ट देंगे, उसके बाद आप syllabus कंप्लीट करके उसका revision करेंगे, तो आपको कोही भी आपके selection से रोक नहीं सकता, वीडियो के अंत में आपको फिर से बता देता हूँ, तीन चीजों का ख्याल रख करनी है, सेकंड, ओमार सीट, टेस्ट के मुताबिक आपने practice करनी है, ओमार सीट में practice करनी है, टेस्ट सीरीज की practice करनी है, थार्ड, आपको जल्दी से जल्दी अपना syllabus complete कर लेना है, और इसके बाद में साथ-साथ revision करना है, फुल टेस्ट देना है आपको, ये तीन चीजों ध्यान रखो मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ आपका सेलेक्शन इस बार कोई नहीं रोक सकता इसी आसा और विश्वास के साथ मैं आप से लेता हूँ विदा बेस्ट ओफ लग जैहन